नमस्कार, Sujas Bulletin में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अश्विनी सरोही। एक नजर हेडलाइंस पर। प्रदेश के बारह लोकसभा निर्वाचन क्षेत्रों में हुआ शांतिपूर्ण, सफल और व्यवस्थित मतदान। हर वर्ग ने निभाई लोकतंत्र के उत्सव में भागीदारी। बारह लोकसभा निर्वाचन क्षेत्रों में हुआ लगभग अट्ठावन प्रतिशत मतदान। सबसे ज्यादा गंगानगर में डाले गए छियासठ दशमलव दो पांच प्रतिशत वोट। स्याही लगी अंगुली दिखाने पर मिला डिस्काउंट। कई मतदान केंद्रों पर दिए गए स्क्रैच कार्ड के जरिए उपहार। लोकसभा चुनाव के प्रथम चरण के तहत प्रदेश के बारह निर्वाचन क्षेत्रों में शुक्रवार को आमतौर पर शांतिपूर्ण और निष्पक्ष मतदान संपन्न हुआ। इन बारह निर्वाचन क्षेत्रों के चौबीस हजार तीन सौ सत्तर मतदान केंद्रों पर नवविवाहित जोड़ों, दिव्यांग, थर्ड जेंडर, आदिवासियों, बुजुर्गों, युवाओं सहित सभी मतदाताओं ने मतदान में उत्साहपूर्वक भागीदारी निभाई। मुख्य निर्वाचन अधिकारी श्री प्रवीण गुप्ता ने बताया कि इन क्षेत्रों में सत्तावन दशमलव आठ आठ प्रतिशत मतदान दर्ज किया गया है। वहीं फॉर्म सत्रह ए की जांच के बाद ही अंतिम मतदान फाइनल पोल डेटा प्रतिशत के आंकड़े प्राप्त हो सकेंगे। इससे पहले मतदान के दौरान शाम छह बजे तक भी कई स्थानों पर मतदान केंद्रों पर मतदाताओं की लंबी कतारें लगी थी। शहरी और ग्रामीण क्षेत्रों के मतदान केंद्रों पर सुबह सात बजे से मतदाता बड़ी संख्या में अपने मताधिकार का प्रयोग करने पहुंचे। दिन भर मतदान केंद्रों पर हंसते मुस्कुराते उत्साह से लबरेज मतदाताओं का तांता लगा रहा। बारह लोकसभा निर्वाचन क्षेत्रों में सबसे ज्यादा छियासठ दशमलव दो पांच प्रतिशत मतदान गंगानगर में हुआ। प्रथम चरण में बारह हजार छह सौ अस्सी मतदान केंद्रों पर मतदान प्रक्रिया की लाइव वेबकास्टिंग करवाई गई। इसकी मॉनिटरिंग रिटर्निंग अधिकारी जिला, राज्य स्तर पर और भारत निर्वाचन आयोग के स्तर पर की गई। संवेदनशील मतदान केंद्रों पर पर्याप्त संख्या में केंद्रीय पुलिस बल और माइक्रो ऑब्जर्वर लगाए गए। सभी मतदान केंद्रों पर मतदाताओं की सुविधा को ध्यान में रखते हुए रैंप, पीने के पानी, छाया, व्हीलचेयर और बुजुर्ग मतदाताओं के लिए वाहन सहित अन्य व्यवस्थाएं की गई। साथ ही मतदाताओं की सहायता के लिए हर मतदान केंद्र पर वॉलंटियर्स भी तैनात किए गए। लोकतंत्र के उत्सव में युवाओं, महिलाओं और दिव्यांगों की भागीदारी को प्रेरित करने के लिए सात सौ अड़सठ सात सौ अड़सठ युवा और महिला और छियानवे दिव्यांग प्रबंधित मतदान केंद्र बनाए गए। मुख्य निर्वाचन अधिकारी ने बताया कि इन बारह लोकसभा निर्वाचन क्षेत्रों में अठारह उन्नीस वर्ष आयु वर्ग के सात लाख अट्ठानवे हजार पाँच सौ बीस मतदाताओं ने मतदान के लिए पंजीकरण कराया था। इन मतदाताओं को आकर्षित करने के लिए मतदान केंद्रों पर सेल्फी बूथ बनाए गए थे। साथ ही स्याही लगी अंगुली दिखाने पर विभिन्न उत्पादों और सेवाओं की खरीद पर डिस्काउंट और कई मतदान केंद्रों पर प्रथम मतदाताओं को स्क्रैच कार्ड के माध्यम से उपहार दिए गए। पहली बार मतदान करने वाले मतदाताओं को सर्टिफिकेट भी दिए गए। मतदान करने के बाद सेल्फी बूथ पर सेल्फी लेकर सी ई ओ राजस्थान की वेबसाइट पर अपलोड करने पर डिजिटल सर्टिफिकेट भी दिया गया।
उधर भीलवाड़ा विधानसभा क्षेत्र आसींद में शत प्रतिशत मतदान के लिए जिला निर्वाचन अधिकारी श्री नमित मेहता के निर्देशन में सहायक रिटर्निंग अधिकारी ने नए वोटर्स, युवा मतदाता और मतदान के प्रति रुचि बढ़ाने के लिए भैया वोट देना, बहना वोट देना, मैं मतदान करूंगा, मैं मतदान करूंगी आदि स्लोगन लिखी इक्यावन सौ राखियां बांधी गई। इस नवाचार के जरिए छब्बीस अप्रैल को दूसरे चरण में शत प्रतिशत मतदान की अपील के साथ स्वीप का रक्षाबंधन उत्सव मनाया गया। लोकसभा चुनाव में धन बल का दुरुपयोग रोकने के लिए प्रदेश भर में एक मार्च से अब तक
आठ सौ बयासी करोड़ रुपए से अधिक।
मूल्य की नकदी, शराब, ड्रग्स सहित अन्य अवैध सामग्री जब्त की गई है। लोकसभा चुनाव की आदर्श आचार संहिता प्रभावी होने के बाद से अब तक सात सौ सतहत्तर करोड़ उनसठ लाख रुपए मूल्य की नकदी सहित अन्य अवैध सामग्री जब्त की जा चुकी है। वहीं मुख्य निर्वाचन अधिकारी ने बताया कि सी विजिल ऐप प्रदेश भर में आदर्श आचार संहिता उल्लंघन की पाँच हजार चौरासी शिकायतें दर्ज की गई हैं। इनमें से सही पाई गई सभी दो हजार छह सौ शिकायतों का तय समय में निस्तारण कर दिया गया है। प्रदेश के तेरह लोकसभा निर्वाचन क्षेत्रों के लिए दूसरे चरण में छब्बीस अप्रैल को मतदान होना है। सभी घरों से बाहर निकलें और लोकतंत्र के इस महापर्व में अपनी भागीदारी अवश्य निभाएं।